नमस्कार, मारवाडी मीडिये आप देख रहे हैं, सबसे पहले आप सभी को दिपावली की हार्दिक सुपकामनाए चली अब नजर डालते हैं, परदेश की दिनबर की तमाम बड़ी खबरों पर सुरुवात करते हैं, आज की सबसे बड़ी खबर के साथ परदान मंतरी नरेंदर मोदी ने आज राजस्तान के जेसल मेर में जवानों के साथ बोर्डर पर दिवाली मनाई, परदान मंतरी ने जवानों को संबोधित करते हुए कहा है कि जवानों के लिए देश की तरप से मिठाई लाया हूँ, उन्होंने लोंगेवला पोश्ट से ज पूरा देश वीरों की गाता सुनकर अपने आपको गौरवानमित महसूस करता है। पूरा देश भरत पाकिस्तान अंतराष्टे सिमा पर चल रहे तनाव और आंतकी गतिवीदियों और दिवाली के त्योहार के मद्य नजर खूपिया एजेंसियों ने देश भर में हाई अलर्ट गोसित का रखा है। पर सिमा वर्ती जिलों और परमुप सहर में करीब 200 से ज़्यदा IPS और आर्पीएप अपसरों समेथ पुलिस की टीमे चोकस है। वहीं आपको बता दे जो जिले बोर्डर से सटे हैं वहाँ भारी पुलिस बंदोबस्त किया गया है ताकि लोग आराम से दिपावली मना सके। एक और बड़ी खबर आपको दे दे राजस्तान में इस साल दिवाली कोरोना महमारी के डर में मन रही है। राजस्तान के कई बड़े नेता कोरोना संकर्मित हो चुके हैं और सवास्ते लाब ले रहे हैं। एक और बड़ी खबर आपको दे दे वर्तमान समय में कोरोना नामक बीमारी से बचने के लिए लोग सेनेटाइजर लगाते हैं। एसे में दिपक जलाने या पठा के जलाने से परहेज रखें क्यूकि सेनेटाइजर में 70% एलकोहल होने के कारण ये हैं अती तीरवे जवलन सील भी है इससे आग लगने का खत्रा कई गुना ज़्यदा बढ़ सकता है। ये बात करते हैं परदेश में धूम दाम से दिवाली का त्योहार मनाया जा रहा है हालां कि पठा को पर रोक है इसके बावजूद भी कई जगे है वो दिवाली पर लोग है वो पठा के फोड़ते नजर आ रहे हैं। तो ये हती परदेश के आज की बड़ी खबरें आप और आपके पूरे परिवार को एक बार फिर दिवाली की धेरून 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 सारी सुबकामनाएं। धन्यवाद।